नमस्कार, जय हिंद। मेरा नाम है आशुतोष उपाध्याय। इस वक्त हम पहुंच चुके हैं UTTAR PRADESH के सुल्तानपुर जिले के बांसी ग्राम सभा में स्थित पूर्व माध्यमिक विद्यालय में। कहना है कि संघर्षों के साये में इतिहास हमारा पलता है, संघर्षों के साये में इतिहास हमारा पलता है, जिस ओर जवानी चलती है, जिस ओर जवानी चलती है, उस ओर जमाना चलता है। जिस तालीम के बदौलत आज लोग डीएम होते हैं, एसपी होते हैं, सीडीओ होते हैं, वह अन्य संभ्रांत पदों पर पहुंचते हैं, उसी तालीम पर कालिक पोत रखी है सुल्तानपुर के अधिकारियों ने। ये आपके सामने है पूर्व माध्यमिक विद्यालय बांसी बिच्छ दुबेपुर सुल्तानपुर। कहने के लिए ये शिक्षा का मंदिर है, लेकिन इस शिक्षा के मंदिर पर कालिक पोत रखी है सुल्तानपुर के अधिकारियों ने। यहाँ की व्यवस्था की बात आती है तो यहाँ पे ना तो आज तक लाइट है। सुल्तानपुर के अधिकारी फ्रिज और एसी और कूलर में बैठते हैं, लेकिन यहाँ पर बिजली तक नहीं है। आपको दिखाते चले, सामने ही सामने ही ये रोड है, यहीं से ही हमारे अधिकारियों की गाड़ी लगभग प्रतिदिन निकलती रहती है, लेकिन इस विद्यालय पर नजर नहीं पड़ती है हमारे अधिकारियों की। आगे आ, आगे आइए, आपको हम दिखाते हैं कि ये विद्यालय किस तरीके से यहाँ पर भ्रष्टाचार लिप्त है, कितना भ्रष्टाचार हुआ है। केवल यहाँ खंभे तो होंगे लेकिन लाइट नहीं होगी। आपको बताएं कि यहाँ होती है शिक्षा, ऊपर से स्वच्छ भारत मिशन, ऊपर से स्वच्छ भारत मिशन, लेकिन अंदर आपको हम आइए दिखाते हैं। यह है दरवाजा यहाँ का, यहाँ होती है शिक्षा, यहाँ होती है शिक्षा, यहाँ ग्रहण होती है शिक्षा। आगे आइए, आपको हम दिखाते हैं। यहां बैठेंगे छात्र, यहां ग्रहण होती है शिक्षा, शिक्षा यहां ग्रहण होती है। लगता है यहां पे कुत्ते पढ़ते हैं। ये देखिए, ये है यहां की खिड़कियां, ये यहां पर शिक्षा ग्रहण करते हैं ये बच्चे, ये है खिड़कियां। और आपके सामने सटीक देखा जाता है, खिड़की से आप देख सकते हैं कि ये है रोड। इसी सड़क से प्रतिदिन अधिकारी जाते हैं। हो सकता है डीएम भी हो सकते हैं, एसडीएम भी हो सकते हैं, सीडीओ भी हो सकते हैं, शिक्षा के अधिकारी भी हो सकते हैं, लेकिन इस पर इनकी निगाहें नहीं पड़ती। ये साहब लोग वहीं पहुंचेंगे, वहीं पहुंचेंगे कि जो विद्यालय पहले से ही सारी सेवाएं जहां पर उपलब्ध होती है, वहीं पर ये जांच के लिए पहुंच जाते हैं। आपको और बताएं, सुल्तानपुर में ही आए दिन एक से बढ़कर एक मंत्री आएंगे, मंत्री आएंगे, लेकिन यहां पर कोई नहीं आएगा। मंत्री वहीं जाएंगे, वहीं का निरीक्षण करेंगे जहां पर सारी सुविधाएं होंगी। यहां नहीं आएंगे, वहीं का निरीक्षण करेंगे जहां पर सारी सुविधाएं होंगी, यहां नहीं आएंगे। आगे देखिए, यह है दिव्यांग शौचालय, दिव्यांग शौचालय, लेकिन अंदर से लॉक किया गया है, नहीं तो यहां इसकी भी स्थिति हम आपको दिखा देते तो ये भी रोने लायक हो गया है।
आइए हम दिखाते हैं, यहाँ है शौचालय, इस स्कूल का शौचालय। यहाँ जाते हैं बच्चे शौचालय के लिए, ये है शौचालय। देखिए यहाँ आप दिखाइए दिखाइए, ये है शौचालय, ये ये बांसी का है शौचालय। यहाँ बच्चे जाते हैं शौचालय करने के लिए। आप देख सकते हैं कि यहाँ सीट तक नहीं है, फर्श तक नहीं है, शौचालय बना हुआ है। एक तरफ उधर है बालिका शौचालय। बालिका शौचालय किस कदर लग रहा है कि सालों से ही क्या हमने कभी इसको देखा ही नहीं कि ये भी चलता रहा होगा। ये बंद पड़ा है बालिका शौचालय। आइए आइए आइए, खुला है ये भी, अंदर से लॉक है, लेकिन आप देख सकते हैं कि यहाँ जाती हैं बालिकाएं शौच करने। यहाँ खंबा तो है लेकिन तार नहीं है, खंबा तो है तार नहीं है। ये देखिए सामने आपकी खिड़कियां हैं इस विद्यालय की। किस कदर ये विद्यालय में किस कदर से भ्रष्टाचार व्याप्त है। इसी रोड से अधिकारी जाएंगे लेकिन यहाँ इसको कोई देखने नहीं आएगा। ये देखिए कभी भी कोई हादसा हो सकता है लेकिन हमारे अधिकारीगण इसे नहीं देखेंगे। वहीं पहुंचेंगे जहां सारी सुविधाएं होंगी, सारी सुविधाएं होंगी, सब कुछ होगा। हमारे मंत्री जी, हमारे विधायक जी, हमारे सांसद जी वहीं पहुंचेंगे जहां सारी सुविधाएं होंगी। यहां नहीं आएंगे साहब, यहां नहीं आएंगे, पूर्व माध्यमिक विद्यालय बांसी में नहीं आएंगे। आइए जूनियर हाई स्कूल के बाद ये बांसी का प्राथमिक विद्यालय है। आइए आइए इसकी भी स्थिति आपको हम दिखाते हैं। ये है बांसी का, बांसी के प्राथमिक विद्यालय का दरवाजा। इधर से आप घुस सकते हैं और आप जा सकते हैं। यहाँ पढ़ते हैं छात्र, यहाँ बेंच वेंच तो है लेकिन अब इसके अंदर कैसे जाएंगे छात्र पढ़ने। आप देख सकते हैं ये बांसी के प्राथमिक विद्यालय का दरवाजा है। आइए आइए आगे हम दिखाते हैं। ये ये शिक्षा के ये शिक्षा के मंदिर आज खुद इलाज के लायक हो चुके हैं। किस प्रकार से यहाँ पे भ्रष्टाचार व्याप्त है आप देख सकते हैं कि ये भी ये भी है, ये भी है प्राथमिक प्राथमिक विद्यालय है, ये भी है बांसी। आप देख सकते हैं इसी पर व्यय होता है हमारे देश का, हमारे देश के तीन परसेंट जीडीपी का तीन परसेंट भाग शिक्षा पर ही व्यय होता है, लेकिन किस कदर यहाँ पर भ्रष्टाचार व्याप्त है। आप देखें यहाँ पे बोरी है, यहाँ पे कितना सारा कूड़ा भरा हुआ है। ये आप देख सकते हैं किस प्रकार से ये जर्जर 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 बिल्डिंगों में पढ़ाई होती है। यहाँ ये बांसी का ये बांसी का विद्यालय है। आगे आइए आपको हम दिखाते हैं किस कदर से यहाँ पे भ्रष्टाचार व्याप्त है, लेकिन कोई अधिकारी यहाँ नहीं आता। किस किस तरह से खिड़कियां खुली हैं, इसमें लाग भी नहीं है। आप देख सकते हैं टाट पट्टियों पर ही यहाँ छात्र बैठते हैं और पढ़ाई करते हैं। किस कदर यहाँ पर भ्रष्टाचार व्याप्त है। जिस देश का तीन परसेंट जीडीपी शिक्षा पर जाता हो, उस देश में इस प्रकार से भ्रष्टाचार व्याप्त है। यहाँ इस दरवाजे में, इस दरवाजे को आप देख सकते हैं, इस दरवाजे में किस किस कदर ये बिल्डिंगें जर्जर, यहाँ पढ़ाई होती है, ये शिक्षा का मंदिर है, यहाँ पढ़ाई होती है, यहाँ पर बच्चे पढ़ते हैं। अरे हमारे हमारे देश के नेताओं, हमारे क्षेत्र के नेताओं, हमारे ज़िले के अधिकारियों, होश में आओ, यहीं से पढ़कर आप भी आगे गए हैं। आप देख सकते हैं ये वाल है, ये बाउंड्री वाल है यहाँ की। किस प्र, किस कदर से भ्रष्टाचार व्याप्त है। तीन परसेंट जीडीपी का जाता है तब भी अधिकारी खाकर बैठ गए हैं। देख सकते हैं आप, ये वाल है, ये बाउंड्री वाल है, किस पर किस तरह से यहाँ पर भ्रष्टाचार व्याप्त है आप देख सकते हैं। यहाँ तक कि एक गेट ही भी गायब है इस इस विद्यालय का, लेकिन यहाँ अधिकारी हमारे नहीं आते हैं। अधिकारी वहीं जाएंगे, उसी विद्यालय में जाएंगे जहाँ पर सारी सुविधाएं होती हैं। इस पर ना हमारे कभी बीडीओ साहब आएंगे, ना हमारे कभी सीडीओ साहब आएंगे, ना हमारे कभी जिलाधिकारी आएंगे, ना हमारे कभी विधायक जी आएंगे, ना हमारे सांसद जी आएंगे, क्योंकि यहाँ भ्रष्टाचार है। ये सब जानते हैं, ये सबको पता है। एक गेट, एक गेट गायब है, एक गेट, एक गेट है और दूसरा गायब है, लेकिन इसको देखने कोई भी अधिकारी, कोई भी कर्मचारी नहीं आएगा। ये है कभी सीडीओ साहब आएंगे, ना हमारे कभी जिलाधिकारी आएंगे, ना हमारे कभी विधायक जी आएंगे, ना हमारे सांसद जी आएंगे, क्योंकि यहाँ भ्रष्टाचार है। ये सब जानते हैं, ये सबको पता है। एक गेट, एक गेट गायब है, एक गेट, एक गेट है और दूसरा गायब है, लेकिन इसको देखने कोई भी अधिकारी, कोई भी कर्मचारी नहीं आएगा। ये है UTTAR PRADESH का सुल्तानपुर जिला साहब, सुल्तानपुर जिला साहब देख सकते हैं, ये जर्जर बिल्डिंग है आपके सामने। किस कदर यहाँ पर भ्रष्टाचार व्याप्त है, लेकिन कोई भी अधिकारी, यहाँ पर भी ये खंबे का पोल आप देख सकते हैं पूर्ण रूप से जर्जर है, लेकिन इसको अधिकारी नहीं देखेंगे, इसको अधिकारी नहीं देखेंगे। सुल्तानपुर जिला साहब, सुल्तानपुर जिला साहब देख सकते हैं, ये जर्जर बिल्डिंग है आपके सामने। किस कदर यहाँ पर भ्रष्टाचार व्याप्त है, लेकिन कोई भी अधिकारी, यहाँ पर भी ये खंबे का पोल आप देख सकते हैं पूर्ण रूप से जर्जर है, लेकिन इसको अधिकारी नहीं देखेंगे, इसको अधिकारी।